Daily current news में इस वक्त की खबर है, अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस 2022। अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस यानी International Day for Disaster Risk Reduction प्रत्येक वर्ष 13 October को मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य वैश्विक स्तर पर आपदा न्यूनीकरण तथा इसके कारण उत्पन्न होने वाले जोखिमों को कम करने के प्रति जागरूकता को बढ़ावा देना है। 2022 के इस दिवस की थीम 2030 तक लोगों के लिए खतरनाक प्रारंभिक चेतावनी प्रणालियों एवं आपदा जोखिम की जानकारी तथा आकलन की उपलब्धता और पहुंच में पर्याप्त वृद्धि करना है। 2022 की थीम Sendai framework के टारगेट जी पर केंद्रित है। साथ ही यह आपदा जोखिम सूचना बढ़ाने के महत्व को उजागर करती है। आपको बता दें कि इस दिवस की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ नवासी में आपदा न्यूनीकरण की संस्कृति को बढ़ावा देने हेतु संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए के आह्वान पर की गई थी। अब बात करें आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए Sendai framework 2015-2030 की, तो इसे मार्च 2015 में जापान में आपदा जोखिम न्यूनीकरण पर तीसरे संयुक्त राष्ट्र विश्व सम्मेलन में अपनाया गया था। यह आपदा जोखिम में कमी के लिए एक एक्शन ओरिएंटेड अप्रोच है और मानव निर्मित या प्राकृतिक खतरों आदि से होने वाली आपदाओं के जोखिम पर लागू होता है। Sendai framework का प्राथमिक लक्ष्य नए जोखिमों से बचना और मौजूदा जोखिमों को कम करना है। आपदा जोखिम और नुकसान को कम करने पर प्रगति को मापने हेतु इसके सात रणनीतिक लक्ष्य और अड़तीस संकेतक हैं। आपको बता दें कि 2016 में संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने सात वर्षों में सात लक्ष्यों में से प्रत्येक को बढ़ावा देने के लिए the Sendai seven अभियान शुरू किया था। संयुक्त राष्ट्र के आंकड़ों के मुताबिक 2021 में दुनिया भर में प्राकृतिक खतरों से संबंधित 432 विनाशकारी घटनाएं हुईं। अनुमानित दो सौ बावन बिलियन अमेरिकी डॉलर की आर्थिक क्षति हुई और चवालीस फीसदी आपदाओं का कारण बाढ़ रही। इसके अनुसार 24 घंटे की पूर्व चेतावनी के जरिए आगामी क्षति को 30 फीसदी तक कम किया जा सकता है।